How's that?
नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Chak De Cricket. चलिए बढ़ते हैं क्रिकेट जगत से जुड़ी आज की प्रमुख 11 खबरों की ओर। ICC की ताजा वनडे रैंकिंग में भारत को हुआ एक अंक का नुकसान। ICC ने टीमों के वनडे रैंकिंग जारी कर दिए हैं। भारत वेस्टइंडीज एक दिवसीय सीरीज की समाप्ति के बाद जारी इस रैंकिंग में वेस्टइंडीज से एक दिवसीय सीरीज जीतने के बाद भी भारत को एक अंक का नुकसान हुआ है। सीरीज शुरू होने से पहले भारत इस वनडे रैंकिंग में 122 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर था, जबकि सीरीज खत्म होने के बाद भारत के 121 अंक ही रह गए हैं। हालांकि अभी भी भारत दूसरे स्थान पर ही मौजूद है। ICC one day ranking में 125 अंकों के साथ इंग्लैंड पहले स्थान पर, 112 अंकों के साथ न्यूजीलैंड तीसरे और 111 अंकों के साथ ऑस्ट्रेलिया चौथे स्थान पर मौजूद हैं। श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के लिए टीम इंडिया में JaspritBumrah की हुई वापसी। अगले साल 5, 7 और 10 जनवरी को श्रीलंका के खिलाफ होने वाले 3 मैचों की T20 series के लिए और 14 जनवरी से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले वनडे सीरीज के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया गया है। बड़ी खबर यह है कि चोट से बाहर चल रहे JaspritBumrah की टीम में वापसी हुई है, जबकि रोहित शर्मा और मोहम्मद शमी को T20 से आराम दिया गया है। शिखर धवन की भी चोट के बाद टीम में वापसी हो रही है, जबकि तेज गेंदबाज DeepakChahar अपनी पीठ दर्द की वजह से अप्रैल माह तक के लिए टीम से बाहर हो गए हैं। श्रीलंका के खिलाफ T20 series के लिए टीम में शामिल है विराट कोहली, शिखर धवन, KL Rahul, Shreyas Iyer, Rishabh Pant, Ravindra Jadeja, Shivam Dube, Yuzvendra Chahal, Kuldeep Yadav, JaspritBumrah, Navdeep Saini, Shardul Thakur, Manish Pandey, Washington Sundar और संजू सैमसन। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए टीम में शामिल है विराट कोहली, शिखर धवन, रोहित शर्मा, KL Rahul, Shreyas Iyer, Manish Pandey, Rishabh Pant, Kedar Jadhav, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, Kuldeep Yadav, Yuzvendra Chahal, Navdeep Saini, Shardul Thakur और JaspritBumrah. ICC की ताजा वनडे बल्लेबाजी रैंकिंग में कोहली और रोहित का जलवा बरकरार। ICC द्वारा हाल में जारी की गई एक दिवसीय बल्लेबाजों की रैंकिंग में भारत के कप्तान और उपकप्तान क्रमशः पहले और दूसरे नंबर पर काबिज हैं। ICC के एक दिवसीय रैंकिंग में कप्तान कोहली 887 अंकों के साथ पहले नंबर पर, जबकि उप कप्तान रोहित शर्मा 873 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर मौजूद हैं। इनके अलावा ICC की टॉप 10 बल्लेबाजों की रैंकिंग में अन्य कोई भारतीय नहीं है। इस सूची में तीसरे स्थान पर पाकिस्तान के बाबर आजम 834 अंकों के साथ हैं। एक दिवसीय गेंदबाजों की सूची में खेल से लंबे समय से दूर रहने के बावजूद भारत के बुमराह 785 अंकों के साथ टॉप पर बने हुए हैं। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने बनाया विराट कोहली को कप्तान। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने साल 2019 के खत्म होने पर पिछले एक दशक यानी 2010 से 2019 की टेस्ट 11 टीम की घोषणा की। सोमवार को घोषित इस क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया टेस्ट 11 में भारत से केवल एक खिलाड़ी को ही जगह मिली। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की दशक की इस टेस्ट 11 में भारत से केवल विराट कोहली को ही जगह मिली है, जिन्हें इस टीम का कप्तान भी चुना गया है। खास बात यह है कि इस टेस्ट 11 में पाकिस्तान और श्रीलंका के किसी भी खिलाड़ी को नहीं चुना गया है। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया द्वारा घोषित इस टीम में शामिल है Alastair Cook, David Warner, Kane Williamson, Steve Smith, Virat Kohli कप्तान, AB de Villiers, Ben Stokes, Dale Steyn, Stuart Broad, Nathan Lyon, James Anderson.
हार्दिक पांड्या को भारतीय ए टीम में दी गई जगह। अपनी बैक सर्जरी के कारण टीम से बाहर चल रहे ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या को श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले सीमित ओवरों की सीरीज के लिए टीम में नहीं चुना गया है, लेकिन उन्हें न्यूजीलैंड में होने वाले 2 अभ्यास एवं 3 एक दिवसीय मुकाबलों के लिए भारतीय ए टीम में जगह दी गई है। उनके साथ ही पृथ्वी शॉ को भी मौका दिया गया है। 2 अभ्यास एवं 3 एक दिवसीय मुकाबलों के लिए भारतीय ए टीम में शामिल है पृथ्वी शॉ, मयंक अग्रवाल, ऋतुराज गायकवाड़, शुभमन गिल कप्तान, सूर्यकुमार यादव, संजू सैमसन, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, कृणाल पांड्या, अक्षर पटेल, राहुल चाहर, संदीप वरियर, ईशान पोरेल, खलील अहमद और मोहम्मद सिराज। आपको बता दें कि 24 जनवरी से 5 T20, 3 ODI एवं 2 टेस्ट मैचों के लिए भारतीय सीनियर टीम को न्यूजीलैंड का दौरा भी करना है। खराब कीपिंग के कारण ऋषभ पंत को दी जाएगी विकेट कीपिंग की फिर से ट्रेनिंग। चयनकर्ता MSK प्रसाद का मानना है कि ऋषभ पंत विकेट के पीछे काफी संघर्ष करते नजर आ रहे हैं। ऐसे में उनके विकेट कीपिंग में सुधार लाने के लिए एक विशेषज्ञ के साथ कार्यक्रम बनाया जाएगा। इसके तहत पंत अब पूर्व भारतीय विकेटकीपर किरण मोरे की देखरेख में दोबारा ट्रेनिंग लेंगे। आपको बता दें कि वेस्टइंडीज के खिलाफ रविवार को तीसरे एक दिवसीय मैच में पंत ने 4 कैच टपकाए, जिसके बाद अब प्रशंसकों के निशाने पर आ गए हैं। PCB के अध्यक्ष एहसान मनी ने दिया भारत के खिलाफ विवादास्पद बयान। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष एहसान मनी ने एक इंटरव्यू में कहा कि श्रीलंका का पाकिस्तान दौरा बिना किसी सुरक्षा समस्या के सफल रहा। उन्होंने कहा कि हमने साबित किया है कि पाकिस्तान सुरक्षित है। अगर कोई टीम यहाँ नहीं आ रही है तो उसे साबित करना होगा कि पाकिस्तान असुरक्षित है। हालांकि अति आत्मविश्वास से भरे एहसान मनी बात को आगे बढ़ाते हुए कुछ ज्यादा ही बोल गए और उन्होंने भारत के खिलाफ विवादास्पद बयान देते हुए कहा कि आज के समय पाकिस्तान की तुलना में भारत में सुरक्षा का ज्यादा खतरा है। BCCI अध्यक्ष सौरव गांगुली ने एक नए सुपर सीरीज कराने की बात कही। BCCI अध्यक्ष सौरव गांगुली ने इशारा किया है कि 2021 से भारत, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और एक अन्य टीम के साथ सुपर सीरीज की शुरुआत की जा सकती है। हाल में इंग्लैंड दौरे से आए गांगुली ने कोलकाता के एक अखबार को दिए साक्षात्कार में कहा कि ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और भारत सुपर सीरीज में हिस्सा लेने वाली शीर्ष टीमों में होंगी, जिसकी शुरुआत 2021 से हो सकती है और यह टूर्नामेंट पहली बार भारत में होगा और फिर बारी बारी से इसमें शामिल देश इसकी मेजबानी करेंगे। महिला T20 challenger trophy के लिए टीम की हुई घोषणा। हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना और वेदा कृष्णमूर्ति को बनाया गया कप्तान। कटक में 4 से 11 जनवरी तक होने वाली महिला T20 challenger trophy के लिए भारत ए, बी और सी टीमों का चयन किया गया है। चयन समिति ने प्रत्येक टीम में 14 खिलाड़ियों को जगह दी है। भारतीय टीम के लिए यह टूर्नामेंट काफी अहम है क्योंकि फरवरी से ऑस्ट्रेलिया में महिला T20 world cup शुरू होने जा रहा है। ऐसे में भारतीय खिलाड़ियों को अपनी कमजोरियों को सुधारने और मजबूतियों को पहचानने का पर्याप्त मौका मिलेगा। इंडिया ए टीम में शामिल है हरमनप्रीत कौर कप्तान, तानिया भाटिया, शिवाली शिंदे, जसिया अख्तर, प्रिया पुनिया, दीप्ति शर्मा, देविका वैद्य, स्नेहा राणा, मानसी जोशी, मेघना सिंह, कोमल झांझड़, मीनू मनी, राधा यादव और भारती फुलमाली। इंडिया बी टीम में शामिल है स्मृति मंधाना कप्तान, Sushma Verma, are Kalpana, Vanita VR, Jemimah Rodrigues, Anuja Patil, Poonam Yadav, Pooja Vastrakar, Shikha Pandey, Renuka Singh, Anjali Sarvani, Sushri Divyadharshini, TP Kanwar और ऋचा घोष।
सी टीम में शामिल है वेदा कृष्णमूर्ति कप्तान, नुजहत परवीन, शेफाली वर्मा, यास्तिका भाटिया, डी हेमलता, हरलीन देओल, मनाली दक्षिणिनी, जिंसी रॉज, अरुंधति रेड्डी, मोनिका पटेल, वृशाली भगत, राजेश्वरी गायकवाड़, तनुश्री सरकार और माधुरी मेहता। धोनी की बेटी जीवा द्वारा गाया भजन का वीडियो चल रहा है अभी ट्रेंड में। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की बेटी जीवा धोनी का मलयालम भाषा में एक कृष्ण भजन गाते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर ट्रेंड कर रहा है। फैंस इस वीडियो को खूब पसंद कर रहे हैं। जीवा धोनी के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज से इस वीडियो को शेयर किया गया है। दक्षिण अफ्रीका के तेज गेंदबाज वर्नोन फिलेंडर ने किया अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा। क्रिकेट दक्षिण अफ्रीका ने सोमवार को यह जानकारी देते हुए बताया कि दक्षिण अफ्रीका के अनुभवी तेज गेंदबाज वर्नोन फिलेंडर ने इंग्लैंड के खिलाफ आगामी टेस्ट श्रृंखला के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। 34 साल के फिलेंडर ने 60 टेस्ट मैचों के अलावा 30 एक दिवसीय और 7 T20 मैचों में दक्षिण अफ्रीका का प्रतिनिधित्व किया है। आपको बता दें कि फिलेंडर के नाम पर टेस्ट क्रिकेट में दूसरा सबसे तेज 50 विकेट पूरा करने का रिकॉर्ड है। फिलेंडर ने यह रिकॉर्ड मात्र 7 टेस्ट मैचों के दौरान ही बना दिया था। टेस्ट मैचों में सबसे तेज 50 विकेट लेने का रिकॉर्ड जस्टिन टर्नर और पाकिस्तान के यासिर शाह के पास है, जिन्होंने 6 मैचों में ही 50 विकेट अपने नाम किए हैं। आप देख रहे हैं Chak De Cricket. हम आशा करते हैं कि आपको क्रिकेट से जुड़ी आज की 11 खबरें पसंद आई होंगी। क्रिकेट से जुड़ी प्रतिदिन की खबरें एवं पल पल के अपडेट के लिए हमारे चैनल Chak De Cricket को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेयर जरूर करें तथा नोटिफिकेशन की घंटी जरूर दबाएं। धन्यवाद।